Bihar की राजनीति में सत्ता के संघर्ष को लेकर के लगातार आपने देखा होगा कि दो धुरियां अपने एक्सिस पर काम कर रही हैं। पहली धुरी है Nitish कुमार की और दूसरी लालू प्रसाद की। लालू प्रसाद के जिस एंगल को लेकर के तेजस्वी यादव आगे बढ़ रहे हैं, उसमें अब वो चाहते हैं कि सीधी लड़ाई बिना लालू प्रसाद का नाम लिए Nitish कुमार के साथ उनकी हो जाए। इन सारी बातों को लेकर के जो चीज़ें सामने आ रही हैं उससे साफ लग रहा है कि Bihar की लड़ाई को लेकर के जहां Nitish कुमार चाहते हैं कि वो लड़ाई को जिस तरह से चल रहा था लालू बनाम Nitish उसे ही रखें, जबकि लगातार इस लड़ाई को तेजस्वी यादव Nitish बनाम तेजस्वी करना चाहते हैं। लेकिन इन सब के बीच में अब जो सामने स्थितियां आ रही हैं और उपचुनाव को लेकर के जो बातें सामने आ रही हैं उसमें कई दावे हुए हैं। इन दावों में एक दूसरे को चैलेंज भी किया गया है। हालांकि Nitish कुमार ने किसी तरह का कोई चैलेंज न तो किया है और न ही किसी चैलेंज का कोई जवाब दिया है। लेकिन जब से लालू प्रसाद Bihar में आए हैं तब से कई बातें खुल करके सामने आ रही हैं। आपने सुना होगा कि तेजस्वी यादव लगातार कैंप कर रहे हैं। एक तरफ जहां उन्होंने, अ, तारापुर में लंबे समय तक कैंप करके गली-गली मोहल्ले मोहल्ले घूम करके नुक्कड़ सभाएं की, लोगों को अपनी टीम को पूरी तरह से मुस्तैद किया और जीत के दावे करते रहे। और इतना ही नहीं, जीत के दावों के साथ-साथ उन्होंने ये भी कहा कि वो जीतने के बाद सरकार भी गिरा देंगे, सरकार आप रूपी गिर जाएगी। लेकिन इसके बाद वो कुशेश्वर स्थान जाते हैं और वहाँ से घूम करके जब आते हैं तो वो सड़कों का हाल दिखाते हैं। सड़कें दिखाने के बाद तेजस्वी यादव Nitish कुमार को चैलेंज करते हैं कि हेलीकॉप्टर और उड़न खटोले से जाने से अच्छा है कि एक बार वो सड़कें जिस पर वो दावा करते हैं, जिस पर वो सरकार का, अ, पीठ थपथपाते हैं, उन सड़कों का भी मुआयना कर लें। मुझे पूरा विश्वास है कि वो चुनाव प्रचार करने एक बार से ज़्यादा नहीं जाएंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने साफ तरीके से कहा था कि यदि वो सड़क मार्ग से आते हैं तो उनकी कमर टूट जाएगी। हमने खबरों के माध्यम से आपको ये बातें बताई थी, कई बार हमने इस बात को रिपीट किया कि अब तेजस्वी यादव Nitish कुमार के विकास पर ही सवाल खड़े कर रहे हैं और इस सवाल को लेकर के Nitish कुमार ने कोई भी जवाब उस हिसाब से जिस तरह से वो जानना चाहते थे तेजस्वी यादव उस तरह से देना बंद कर दिया है। सीधी तौर पे जवाब न देते हुए उन्होंने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कुछ बातें जरूर कही। उन्होंने साफ तरीके से कहा कि सड़कों को लेकर या जिस मामले को लेकर के या फिर सरकार गिराने और बनाने को लेकर के जो चर्चाएं कर रहे हैं वो तो पिछले 16 साल से कर रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है। मैं ऐसे लोगों को नोटिस ही नहीं लेता और मैं अपना काम करता हूं। मेरे काम जनता को पता है और जनता के सामने मैंने सवाल रख दिया है। मैं जो काम करता हूं उसमें मेरा कोई निजी स्वार्थ नहीं होता है। जिस काम के लिए जनता ने मुझे चुना है उस वो काम मैं बाखूबी करने का कोशिश करता हूं, कोशिश करता हूं कि जनता को मुझसे कोई शिकायत नहीं हो।
इन लोगों के बातों को सुनने से अच्छा है कि मैं जनता के बीच रहूं और जनता के कार्यों को करूं। इनका तो काम ही है अनाप शनाप बातें करना और निरर्थक बातों को तूल देना। ऐसी स्थिति में Nitish कुमार और तेजस्वी यादव के बीच में जो चैलेंज का बात चल रहा है उसको सीधे सिरे से तेजस्वी यादव के चैलेंज को नकारते हुए Nitish कुमार ने अपना एक अलग धारा तैयार किया है और उसी धारा पर वो चलने के लिए तैयार नजर आ रहे हैं। अब देखना होगा कि उस, इस उपचुनाव के परिणाम के बाद क्या सुर और स्वर बदलते हैं या फिर मामला जो तेजस्वी यादव कह रहे हैं वहीं पर आकर के अटक जाता है और Nitish कुमार मुश्किलों में फंस जाते हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।